जय श्री महाकाल, आदेश आदेश, आप सभी मित्रों को हमारे चैनल Ayurveda gyan एंड Tantra mantra में सभी मित्रों का स्वागत करता हूँ। आज जो यह विषय है और बहुत ही सभी लोगों का कॉल भी आया और बहुत जनों को कुछ ऐसी चीज़ें चाहिए थी जो कि हर एक तांत्रिक के पास वो चीज़ होना चाहिए, जो कि आज यह मैं पंच अवधूत अस्त्र सिद्ध छड़ी बनाने की संपूर्ण विधि एवं उसके कैसे सिद्ध किया जाए उसके मंत्रों को मैं आप सबों के बीच आज लेकर आया हूँ। आज यह चैत्र का समय, चैत्र नवरात्र में आप सबों के बीच यह बहुत ही प्रमाणित एवं सटीक, जो कि हर एक जो तांत्रिक है, हर एक जो भी इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं साधनाओं के क्षेत्र से, उनके लिए यह एक अस्त्र जो है विद्या, जो कि मैं आप सबों के बीच आज गुरुओं से अनुमति लेकर आप सबों के बीच में प्रस्तुत कर रहा हूँ। यह जो छड़ी है हर तरह के काम के लिए, जो कि हर एक क्षेत्र में आप कहीं भी जाते हो तो इस छड़ी का इतना महत्व है कि कहीं भी आप जाते हो, आपका किसी तरह का संकट, किसी तरह की परेशानी या किसी तरह के अगर कोई किसी के ऊपर किसी चीज़ ने लगा रखा है या किसी को खिला पिला रखा है या किसी भी तरह का विचार उसके ऊपर हो रखा है, तो यह सिद्ध छड़ी जो है हर एक तरह के तंत्र का काट कर देती है और हर एक तरह के बाधाओं से आपको सुरक्षित भी रखती है। अगर किसी के घर पर अगर किसी तरह का बंधन लगा रखा है, किसी ने उनके पितरों को बांध रखा है, तो उसके घर में इस छड़ी का तीन सटका लगाते ही सारे बंधन जितने भी अगर किए हुए हैं वो सारा उसी के उसी वक्त टूट जाता है और उस घर में जितने भी बाधाएं उत्पन्न जो होती है वो भी दूर हो जाता है। अगर किसी व्यक्ति के ऊपर किसी के द्वारा ऐसा अभिचार कर दिया गया हो जो कि वो हटता ही नहीं हो, चाहे किसी भी तरह का हो, इस छड़ी का यह प्रभाव है कि अगर उसको हल्का सा तीन छड़ी भी अगर उसको लगा दिया जाए तो जितने भी तरह के उपद्रव है वो चीखते चिल्लाते हुए वो आवेश में आ जाते हैं और वो छोड़कर भागते और दोबारा कभी उसके ऊपर प्रवेश नहीं करते। अगर किसी तरह का कोई पुत्तल का प्रयोग किया हो या किसी तरह के हांडी का प्रयोग किया हो, चाहे मूठ का प्रयोग किया हो, चाहे किसी तरह का बाण चलाया गया हो, शब्द भेदी बाण हो, चाहे किसी तरह का जल बाण चलाया हो, रक्त बाण चलाया हो, उसी के उसी वक्त यह जो छड़ी है वो उसको काट कर देती है। यह हमारा जो है प्रमाणित, जो कि गुरुओं के द्वारा यह मैं भी बना कर रखा हूँ, जो आज आप सबों के बीच में यह प्रस्तुति लेकर आया हूँ। यह जो अवधूत जो छड़ी मंत्र है, ये बहुत ही दुर्लभ और कहीं ना मिलने वाला, यह आप सबों के बीच में लेकर आया हूँ। आज जो भी विद्या हमारे जो विलुप्ति के कगार पर है, उनको उजागर करने हेतु मैं जन कल्याण हेतु यह जो मंत्र है, जो गुप्त से गुप्त है, आप सबों के बीच में लेकर आता हूँ। इस लकड़ी को बनाने के लिए, इस छड़ी को बनाने के लिए पहला तो अढ़ाई फीट की लकड़ी चाहिए, जो कि बेत की छड़ पहला नंबर, दूसरा है पीपल की छड़ लकड़ी, बड़ की लकड़ी, अंकोल की लकड़ी और खैर की लकड़ी। सभी को एक ही साइज में, और वो भी हम बताते हैं, जब रवि पुष्य का समय हो या पूर्णिमे का समय हो, उसके एक दिन पहले सभी वृक्षों को निमंत्रण दे करके, और जिस दिन आप इस वनस्पति को लाने जाएंगे उस दिन कुछ खाना पीना नहीं है, उपवास व्रत रख करके इन वनस्पति को वहाँ वृक्षों का पूजन करके इन सभी लकड़ियों को आप लाएंगे और एक लाल कपड़े में लपेट करके इसको रखेंगे, ज़मीन का स्पर्श नहीं करवाना है। उसके पश्चात पंच गव्य जो बनती है, पंचामृत जो बनती है, पंचामृत बना करके इसको स्नान करवाना है और गंगा जल से शुद्ध करना है और पीले चंदन, गंगा जल और गुलाब जल, इन तीनों का लेप इस पर चढ़ा देना है। और जो है उसकी चांदनी जो है, रात की चांदनी उस पर पड़े और वहाँ एक दीपक लगाकर जो मैं मंत्र आप सबों के बीच प्रस्तुत किया हूँ, कम से कम 108 बार इस मंत्र का आप जाप करेंगे। और कुसा की जो टहनी मिलती है, जो कि आपको पानसारी दुकानों पर प्राप्त हो जाएगी, उस कुसा की टहनी से ताड़न करते हुए उन छड़ियों के ऊपर इस मंत्र का आप जाप करेंगे और सात अनाज के दानों को उस छड़ी के ऊपर आप छोड़ेंगे तो ये जो छड़ी है पूर्ण रूप से सिद्ध हो जाती है। अब क्या करना है, तीन तरह के जो तार होते हैं, जो कि ब्रास का तार होता है, जो कि पीतल के पतले तार मिलते हैं, तांबा के जो तार मिलते हैं और लोहे के तार मिलते हैं और एक चांदी के तार मिलते हैं। ये चार तरह के तारों से इसको पूरा लपेट करके बढ़िया तरीके से इसको बांधना है। बांधते बांधते यह मंत्र भी पढ़ना है, जो मैं मंत्र डाला हूँ इसका जाप करते रहना है।
और पंचरंगी धागा, जो बीच की लकड़ी आप डालेंगे उसमें पंचरंगी धागा लपेटेंगे, पूरी तरह से इसको बढ़िया से बना करके और इसको अच्छी जगह लटका कर रखेंगे। यह ज़मीन में नहीं रखना है, यह पंच अवधूत छड़ी। और जब भी किसी कार्य हेतु आप जाएंगे तो इस छड़ी को लेकर जाना है। किसी के घर में अगर किसी भी तरह की बुरी शक्ति हो तो इस छड़ी का वहाँ प्रवेश होते ही वह वहाँ से पलायन कर जाती है। और हर साल पूर्णिमा में, जो माघ की पूर्णिमा आती है, कार्तिक की पूर्णिमा आती है, इसको गंगा जल में शुद्ध जरूर करें, इसके पावर बढ़ते हैं। और उसी बहती हुई धारा में इस छड़ी को खड़े लेकर के इस मंत्र का कम से कम 108 बार या 21 बार जाप करेंगे तो ये हर साल ये इसका पावर जो है बना रहता है। और जो छड़ी धारक है उनको यह बात आवश्यक याद रखना है कि जब भी यह छड़ी का प्रयोग करने जाएंगे तो उस समय माद मदिरे मांस का सेवन एकदम नहीं होना चाहिए। शुद्धता इसमें परम आवश्यकता है। तो आप सभी मित्रों को के बीच में यह प्रस्तुति लेकर आया हूँ। आपको अगर यह हमारा चैनल अच्छा लगे तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। और इसी तरह और भी तरह के वनस्पति तंत्र से जुड़ी हुई, सामग्री तंत्र से जुड़ी हुई या किसी अस्त्र के अगर प्राप्ति हेतु या किसी भी तरह के तंत्र के ज्ञान हेतु आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। और गुप्त से गुप्त विद्याएं जो कि आप सबों के बीच में लेकर प्रस्तुत होता रहूँगा। और जो भी सीखने के इच्छुक है हमसे संपर्क जरूर साधे। और आशा करता हूँ आप अभी इसी तरह हम पर अपना प्यार बनाए रखें। जय श्री महाकाल, जय माँ कामाख्या।